हाई फ्रेंज वेल्कम तू आर चैनल जाइका लाजवाब और आज जो रेसेपी मैं आपको बनाना सिखाऊंगी वो है मड़ केक मड़ केक के लिए जो आपको चीजें चाहिए वो आपके सामने हैं इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए होगा चॉकलेट 200 ग्राम्स 200 ग्राम्स ही हमें चाहिए बटर वन कप शुगर है वन कप से देखें थोड़ा यह कम मैंने रखा है साथ ही हमें चाहिए वन एना हाफ कप मैधा वन टी स्पून बेकिंग पाउडर और हमें चार अदद अंड़ों की जरुरुत होगी तो चलिए शुरू करते हैं इसको बनाना सबसे पहले हम बटर को जो है वो मेल्ट करेंगे एक पॉट के अंदर और साथ ही हम इसमें अपनी चॉकलेट को भी डाल देंगे और दोनों को जो है हम थोड़ी हलकी आँच पे जो है वो इसको मेल्ट कर लेंगे अची तरह से चॉकलेट और बटर देखे हमारा मेल्ट हो गया है अब इसको फोड़ी देर रूम टेंपरेचर पर जब तक यह आ जाता है तब तक हम यहां पर मैंने जो है वो अंडे तोड लिये हैं और इसके अंदर हम अपनी शुगर को मिलाएंगे और इसको अब हम बीटर से थोड़ा चीनी और अंडे हमने बीट कर लिये थे और अब हम इसमें पनेला एससेंस जो है वो शामिल करेंगे वन टी स्पून बिल्कुल भर के और इसके इलावा अब हम इसमें शामिल कर देंगे अपना मैदा और बेकिंग पाउडर ये दोनों हम साथ ही शामिल कर देंगे इसको आप चान के जो हैं वो शामिल करेंगे और इसको भी अब हम थोड़ा सा बीट कर लेंगे साथ ही अब हम अपनी मेल्टेट बटर और चॉकलेट को भी शामिल कर देंगे और इसको भम एक साथ जो हैं वो बीट करेंगे अवन को मैंने 180 डिग्री सेंटीग्रेट पे जो है वो प्री हीट करने के लिए रख दिया है तो चलिए इसको भम बीट करते हैं मिक्स्टर को मैंने बीट कर लिया था और साथ ही आपको इसके लिए चाहिए होगा एट इंच का ये मेरे पास राउंड पैन है जिसको के मैंने लाइन कर लिया है बटर पेपर से और 180 डिग्री सेंटीग्रेट पे जो है हमारा अवन प्री हीट है तो इस मिक्स्टर को अब हम इसमें डालेंगे और इसको अब हम बेक करने के लिए रख देंगे मिक्सर को मैंने डाल दिया है मोल्ट के अंदर और अब हम इसको बेक करने के लिए रखते हैं मट केक जो है हमारा बेक हो गया था और इसको तक्रीबन 35-40 मिनिट मेरे अवन में लगे थे और जब यह रूम टेपरेचर पर आ गया था तो मैंने इसको डस्ट कर दिया है आइसिंग शुगर के साथ आप चाहें तो इसको आइस्क्रीम के साथ इंजॉई कर सकते हैं या इस अर वीडियो